दोस्तों आपका स्वागत है आज की फ्रेश वीडियो में। दोस्तों अगर आपके पास bajaj finserv का EMI Card है तो आज का वीडियो आपको काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है। आज दोस्तों मैं आपको step by step process के अंदर सिखाऊंगा कि किस तरह से आप bajaj finserv EMI Card के अंदर Bank Account change कर सकते हो। तो अगर आपको आपके कार्ड के अंदर auto payment के लिए आपका Bank Account change करना है तो आज का वीडियो देखते रहिए। तो दोस्तों जब भी आप न्यू Bajaj EMI Card बनवाते हो तो तभी आपके पास से आपके बैंक का जो एटीएम वगैरह मांगा जाता है, तो जिस Bank Account का आप एटीएम कार्ड वगैरह देते हो तो वही Bank Account से आपका ऑटोमेटिक पेमेंट डेबिट होता है। जो भी आपका ईएमआई होता है मंथली वगैरह, इसका पेमेंट आपके Bank Account से ऑटोमेटिकली होता है। इसे हम ई मैंडेट भी कहते हैं। तो अब देखिए कुछ टाइम के बाद ऐसा होता है कि आपने आपका Bank Account क्लोज कर दिया, या तो आपको आपका जो Bank Account है वो चेंज करना है आपके कार्ड के अंदर auto payment के लिए, तो वो आप आसानी से आपके घर बैठकर कर सकते हो ऑनलाइन, जो bajaj finserv का वेबसाइट है इसका यूज़ करके। तो दोस्तों चले चलते हमारे कंप्यूटर स्क्रीन पे, वहाँ पर मैं आपको step by step process के अंदर सिखाता हूँ कि किस तरह से आप अपना Bank Account change कर सकते हो आपके ऑटोमेटिक पेमेंट के लिए।
तो सबसे पहले दोस्तों आपको bajaj finserv का जो वेबसाइट है ऑफिशियल, इसको आपको ओपन कर लेना है। इसके बाद my account के ऊपर क्लिक करके कस्टमर पोर्टल के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको लॉगिन कर लेना है आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर। इसके बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर के ऊपर ओटीपी आएगा, इसको लिखकर आपको सिंपल लॉगिन कर लेना है। यहाँ पर आपको देखा था कि मैं सक्सेसफुली लॉगिन हो चुका हूँ। इसके बाद आपको सिंपल एक ऑप्शन मिलेगा मेनू के अंदर क्विक पे का, और लास्ट में आपको एक ऑप्शन मिलेगा चेंज स्वैप Bank Account का, इसके ऊपर आपको सिंपल क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए जो भी आपका जो भी प्र-, जिस प्रकार का आपका जो लोन वगैरह चल रहा होगा इसकी डिटेल होगी। इसके बाद यहाँ पर आपको आपका एग्जिस्टिंग अकाउंट भी दिखाई देगा। अभी मेरा आईसीआईसीआई बैंक है तो सिंपल इसको मैं यहाँ पर टिक करूँगा और नेक्स्ट बटन के ऊपर क्लिक करूँगा। इसके बाद यहाँ पर आपको न्यू Bank Account की डिटेल ऐड करनी है। Bank Account नेम आप चेंज नहीं कर सकते क्योंकि आप अपना खुद का ही Bank Account यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर आपका बैंक चूज़ करना है, कौन सा बैंक अभी आप ऐड करना चाहते हैं, मतलब कि जो आपका नया वाला बैंक होगा वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर मैं एसबीआई चूज़ कर लूँगा। इसके बाद जो भी आपका Bank Account है इसका आपको यहाँ पर आईएफएससी कोड लिखना है। इसके बाद आपका अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर लिखना है। इसके बाद अकाउंट टाइप यहाँ पर सेविंग रहेगा। इसके बाद स्टार्टिंग और एंडिंग डेट आपको देखा जाएगा, ये आपका लिमिट रहेगा बाय डिफ़ॉल्ट 25,000 तक ऑटोमेटिकली में जो डेबिट हो सकता है, ये आपका लिमिट रहेगा। और यहाँ पर सभी प्रकार की डिटेल ऐड करने के बाद आपको यहाँ पर सबमिट बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद के स्टेप के अंदर दोस्तों आपको ई मैंडेट करना है। यहाँ पर आप नेट बैंकिंग या तो डेबिट कार्ड की मदद से कर पाएंगे। तो यहाँ पर देखिए आपके कुछ पर्सनल डिटेल आपके सामने आ जाएगी।
यहाँ पर सिंपल आपको देखा जाएगा mandate for registration, net banking, debit card आपको चूज़ करना है, डिस्क्लेमर को चूज़ करना है, आपको सबमिट बटन के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों जो भी आपने बैंक चूज़ किया इसका आपको यहाँ पर वेबसाइट ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन हो गए, नेट बैंकिंग, एटीएम कार्ड। यहाँ पर हम नेट बैंकिंग चूज़ करते हैं। इसके बाद आपको नेट बैंकिंग यूज़र नेम और नेट बैंकिंग पासवर्ड आपको यहाँ पर लिखना है। आपको नेट बैंकिंग के अंदर लॉगिन करके आपका ई मैंडेट एक्टिव एक्टिवेट करना होगा। तो यहाँ पर यूज़र नेम मैंने लिख लिया, पासवर्ड लिखते हैं। इसके बाद सिंपल यहाँ पर हम लॉगिन बटन के ऊपर क्लिक करते हैं। यहाँ पर आपको सभी प्रकार की डिटेल दिखा देगी। सिंपल आप यहाँ पर रीड कर लीजिए, जो भी आपका मैंडेट रहेगा, स्टार्टिंग डेट, एंडिंग डेट, आपका मैक्सिमम अमाउंट, सब कुछ यहाँ पर आप रीड कर लीजिए। यहाँ पर सभी डिटेल रीड करने के बाद आपको सिंपल टर्म एंड कंडीशन को एग्री करना है और आपको एक्सेप्ट बटन के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर के ऊपर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर लिखना है। ओटीपी लिखने के बाद कंफर्म के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको देखा जाएगा सक्सेसफुली ई मैंडेट हो चुका है। ऑटोमेटिकली ये जो पेज है वो रिफ्रेश होकर bajaj finserv की जो वेबसाइट है वहाँ पर आपको रिडायरेक्ट कर देगा। तो यहाँ पर आपको देखा था कि हमारा ई मैंडेट रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो चुका है। अब आप ऑटोमेटिकली एक पेज के ऊपर रिडायरेक्ट होंगे, आपको यहाँ पर थोड़ा वेट करना है। यहाँ पर आपको देखा जाएगा अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको आपका जो बैंक अकाउंट आपने ऐड किया है इसका आपको कैंसिल चेक अपलोड करना है। कैंसिल चेक सिंपल आपके पास जो चेकबुक है इसके अंदर आप यहाँ पर कैंसिल लिख दीजिए तो आपका जो कैंसिल चेक रेडी हो जाएगा। बस आप इसको यहाँ पर अपलोड कर दीजिए। तो यहाँ पर मैंने चेक चूज़ कर लिया। इसके बाद सिंपल यहाँ पर सबमिट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको दोस्तों देखा जाएगा साफ साफ लिखा है कि thank you for uploading your banking detail. इसके बाद यहाँ पर क्या होगा, कुछ टाइम के बाद आपको ऑटोमेटिकली आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर मैसेज आ जाएगा कि आपका बैंक अकाउंट सक्सेसफुली अपडेट हो चुका है। इसकी कुछ कंडीशन है, इसके बारे में थोड़ा आप जान लीजिए कि किस तरह से और कैसे जो आपका बैंक अकाउंट है वो चेंज होता है। मैं आपको यहाँ पर जो बताता हूँ कि किस प्रकार का ये प्रोसेस होता है और आपको यहाँ पर किस तरह से वेट करना है। अब देखिए दोस्तों, अगर आप अपना बैंक अकाउंट फर्स्ट डेट से 22 डेट तक चेंज करते हैं, इस बीच में आप अगर चेंज करते हैं तो आपका जो बैंक अकाउंट है वो सेम मंथ के अंदर ही चेंज हो जाता है। फॉर एग्जांपल मान लीजिए ये जनवरी मंथ चल रहा है, तो अगर आप 5 जनवरी को आपका बैंक अकाउंट चेंज करते हैं तो फरवरी मंथ के अंदर आपका जो न्यू बैंक अकाउंट है ये बैंक अकाउंट से आपका जो भी ईएमआई होगा वो डेबिट होगा। लेकिन अगर आप यहाँ पर 22 के बाद और 30 या तो 31 के बीच में अगर आप अपना बैंक अकाउंट चेंज करते हैं तो आपका बैंक अकाउंट है वो मार्च महीने के अंदर अपडेट होगा। क्योंकि अगर आप 22 के बाद अपडेट करोगे तो आपका Bank Account तो अपडेट हो जाएगा, लेकिन जो भी आपका ईएमआई होगा जो फरवरी मंथ के अंदर डेबिट होने वाला है वो आपके पुराने Bank Account से ही डेबिट होगा। ये मैं आपको इसीलिए बता रहा हूँ, अगर मान लीजिए आपने जो जनवरी मंथ के 23 डेट को आपका Bank Account चेंज किया और इसके बाद आप क्या करते हो कि आपको लगेगा कि आपका Bank Account सक्सेसफुली चेंज हो चुका है, आप जो भी आपका पुराना अकाउंट इसको अगर क्लोज वगैरह आप करवा रहे हो तो आप यहाँ पर रुक जाए। आपका जो भी ईएमआई होगा वो फरवरी मंथ का आपका ईएमआई पुराने Bank Account से ही डेबिट होगा। आपका जो नेक्स्ट मतलब कि मार्च महीने के अंदर जो भी आपका ईएमआई डेबिट होगा वो न्यू Bank Account से डेबिट होगा। तो ये बात का आपको बहुत ही ध्यान रखना है, क्योंकि मैंने bajaj finserv की टीम के साथ काफ़ी टाइम जो कम्युनिकेशन किया है, इसके बाद मैंने सब कुछ चेक करके आपको बता रहा हूँ कि अगर आप कि अगर आप फर्स्ट से 22 तक चेंज करते हैं तो आपका अकाउंट सेम मंथ के अंदर ही चेंज हो जाएगा, आपका नेक्स्ट ईएमआई होगा वो न्यू Bank Account से डेबिट होगा। लेकिन अगर आप 22 से 31 30 तक आपका Bank Account चेंज करते हैं, आपको डेट चेक करके चेंज करना है तो आपका Bank Account चेंज नहीं होगा, नेक्स्ट मंथ में आपके पुराने अकाउंट से आपका ईएमआई डेबिट होगा। तो ये बात का आपको बहुत ही अच्छे तरीके से ध्यान रखना है। इसके बाद दोस्तों अगर आपको चेक करना है कि आपका Bank Account चेंज हुआ या नहीं, तो सिंपल आप फिर से सेम प्रोसेस फॉलो कीजिए, आपके अकाउंट के अंदर आप लॉगिन कीजिए। इसके बाद आपको क्विक पे के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद आपको चेंज और स्वाइप Bank Account के ऊपर क्लिक करना है। जैसे वहाँ पर क्लिक करोगे तो वहाँ पर आपको अब जो डिटेल दिखाई देंगे वहाँ पर साफ-साफ लिखा होगा जो पहले मेरा था आईसीआईसीआई बैंक, अब आपको यहाँ पर अब आपको यहाँ पर दिख रहा होगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हो चुका है। मतलब कि जो भी मेरा नेक्स्ट ईएमआई अब होगा वो एसबीआई से डेबिट होगा, नहीं कि आईसीआईसीआई बैंक से। तो इस तरह से आप अपना Bank Account चेंज कर सकते हो bajaj finserv EMI card के अंदर।
तो बस दोस्तों आज का वीडियो तक था। I hope कि आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, साथों साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे हेल्पफुल वीडियो मिलता रहे। Thank you for watching this video.